Hello friend, welcome back my channel friend. Friend आज हम डिस्कशन करने वाले हैं डेली लेवल्स के अंदर Nifty 50 के 12 जुलाई के लेवल्स देखेंगे क्या रहने वाले, कल मार्केट कैसा रह सकता है उसके ऊपर थोड़ी चर्चा हो जाएगी, और कल हमने क्या प्रेडिक्शन किया था, क्या मार्केट ने वैसा बिहेव किया नहीं किया, तो उसके ऊपर भी बारी ओवरव्यू देख लेंगे, ठीक है। आज भी मार्केट का फ्रेंड आपने रुख देखा, मार्केट रिलायंस ने एक बार मूव देना चालू किया तो फिर मार्केट ऊपर कंटिन्यूसली चलता चला गया, ठीक है। तो मैंने आपको एक वीडियो मैंने बोली थी ना, जो मैंने आई बटन पर लिंक दे रखा है, उसको फिर देखना, जरूर देखना उस वीडियो को। मैंने क्यों बोला है कि रिलायंस में एक पर्टिकुलर मूव होके ही रहेगा, मतलब 2800 तक मार्केट जाने के चांस रिलायंस के क्यों हैं, वो मैंने आपको बता दिया था। उस जो मैंने आई बटन पर लिंक दे रखा है, इसको आप देखना, एक बार समझने की कोशिश करना, मैंने क्यों लॉजिकली चीज़ें से बताने की कोशिश की थी, क्या क्या मैंने चीज़ें बोली थी, तो इसको जरूर देखना है। मैंने लिंक डाल रखा है, ठीक है, उसको जरूर देखना क्या मैंने लॉजिक दिए हैं और क्यों रिलायंस 2800 तक के लेवल छूने की कोशिश करेगा, वो मैंने सब बताया भी है, ठीक है। जिसके कारण हमारा Nifty 50 के अंदर मूव होगा और Nifty 50 जो लोग बोल रहे हैं ना बीस हज़ार, बीस हज़ार तो नहीं, उन्नीस छः सौ, उन्नीस सात सौ, उन्नीस आठ सौ तक के लेवल्स देखने को भी मिल सकते हैं अगर रिलायंस में ये मूव होते रहे कंटिन्यूसली तो, ठीक है। छः सात सौ के लेवल आने के चांस बन सकते हैं रिलायंस के कारण, अगर रिलायंस अट्ठाईस सौ के लेवल्स पे चला जाता है कुछ दिनों के अंदर, ठीक है। उस वीडियो में मैंने प्रॉपर तरीके की चीज़ों को मैंने लॉजिकली चीज़ समझाने की कोशिश की थी, तो जरूर देखना, आपको भी समझ आएगा। बहुत अच्छे तरीके से एनालाइज किया था मैंने चीज़ों को, तो इससे भी आपको भी समझ आएगा कैसी चीज़ों को एनालाइज करना चाहिए और आगे किस तरीके से आपको लेवल्स निकालने चाहिए, आगे की प्रिडिक्शन कैसे करनी है, उन सब चीज़ों को आपको इस वीडियो के माध्यम से थोड़ा थोड़ा अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी अगर आप बिगिनर से ट्रेडिंग करना चाह रहे हैं, ठीक है। सो सबसे पहले हम चलते हैं एक दिन के चार्ट पे फ्रेंड। यहाँ पे लगा एक दिन का चार्ट आप देख सकते हो, ठीक है। मैंने कल भी प्रिडिक्शन किया था कि मुझे लगा था कि थोड़ा मार्केट वीक रहेगा, पर रिलायंस रिलायंस फैक्टर चल रहा है, ठीक है, कंटिन्यूसली रिलायंस फैक्टर चल रहा है और मार्केट में उसके कारण मूव आ रहा है, वो आप मतलब इसको डिनाई नहीं कर सकते हम किसी भी कीमत पे, ठीक है। फिर भी मार्केट में गैप अप आया एक और मार्केट फिर से अपने उन्नीस पाँच सौ लेवल तक गया है और वापस से रिट्रेस हो गया है, ठीक है ना। एच डी एफ सी में बिकवाली आ गई, बैंकों के अंदर थोड़ी बिकवाली आ गई, फिर, फिर Nifty की एक्सपायरी के कारण, तो उसके कारण मार्केट ये नीचे आया। बाकी रिलायंस ने पूरा सपोर्ट कर रखा। कल देखा होगा आपने, ठीक है, मंडे को देखा होगा तो साढ़े चार परसेंट तक के मूव आ गए थे रिलायंस के अंदर, ठीक है। आज भी उसके अंदर एक से एक से डेढ़ परसेंट के बीच में मूव रहा उसके अंदर, जिसके कारण Nifty 50 में ऑलमोस्ट अप मूव देखने को मिलता रहा, ठीक है। तो रिलायंस के अंदर मैं क्यों बोल रहा हूँ अट्ठाईस सौ के अट्ठाईस सौ तक के लेवल आने के चांस बन रहे हैं, वो मैंने बताया भी था इस वीडियो के अंदर और वो आपको देखना चाहिए ताकि आप भी चीज़ समझ सकें, ठीक है। तो आज का जो हाई लगा है Nifty 50 का वो देख सकते हो फ्रेंड आप, उन्नीस पाँच सौ पंद्रह का हाई लगाया और जो लो रहा मार्केट का वो है उन्नीस चार सौ छः के आसपास इसका लो रहा, ठीक है। तकरीबन वही दिखा रहे हैं तिरासी पॉइंट तक के, मतलब तिरासी पॉइंट पॉजिटिव जाके बंद हुआ, क्योंकि गैप अप पड़ने के बाद साठ सत्तर पॉइंट का तो गैप अप ही आ गया था, उसके बाद फिर ऊपर ही बंद हुआ, मतलब फिर वापस से रिट्रेस हुआ नहीं, क्योंकि रिलायंस पूरे टाइम अप रहा, एक परसेंट तक मूव देता रहा पूरे टाइम तक, ठीक है। तो अभी यही चलेगा, ठीक है, जब तक या तो मार्केट को एक चाहिए नेगेटिव न्यूज़, मतलब एक बड़ी नेगेटिव न्यूज़ तो एक फॉल मिलेगा, नहीं तो कुछ कंडीशनें हैं वो जब तक वो फुलफिल नहीं हो जाती हैं तब तक मार्केट नीचे नहीं आएगा, मतलब प्रॉफिट बुकिंग देखने को नहीं मिल सकती है, ठीक है। या तो फिर मार्केट चलाई जाए उन्नीस आठ सौ, उन्नीस छः सौ, उन्नीस सात सौ के आसपास चलाई जाए मार्केट, फिर थोड़ा सा रिट्रेस हो जाएगा, मतलब थोड़ा सा कंसोलिडेट हो जाएगा, फिर मार्केट को शायद प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। अदरवाइज जब तक कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं आ रही है, कोई बड़ी नेगेटिव न्यूज़ नहीं आ रही है, आपको मार्केट नीचे नहीं दिखेगा, ये ऐसे ही झुलाता रहेगा। फिर चार पाँच सौ छः सौ, मतलब पाँच सौ छः सौ के आसपास, फिर दो सौ तीन सौ चार सौ के आसपास, ये ऐसे चलता रहेगा। एक न्यूज़ चाहिए जो इसको अब एक पर्टिकुलर डायरेक्शन दे पाए, मतलब कि अगर जो सोच रहे हैं मार्केट नीचे गिर जाए, थोड़ा सा नीचे आ जाए, थोड़ा सा कूल ऑफ हो जाए, तो वो थोड़ा सा भी टाइम लेगा, वो कूल ऑफ अभी नहीं होने वाला है जब तक बड़े प्लेयर्स का जो टारगेट है वो पूरा ना हो जाए। मैंने वीडियो में बताया भी है, उसको आप जरूर देखना ताकि आप समझ सकें वो टारगेट्स क्या रखे उन्होंने, ठीक है। तो ये पंद्रह मिनट का चार्ट है फ्रेंड। मैंने आपको कल क्या डिस्कशन किया था, मार्केट में गैप अप खुला, काफ़ी अच्छा गैप अप रहा, ठीक है। मैंने क्या बोला था आप देख सकते हो, मैंने पहले बताया था आपको, डाउन साइड में लिख देता हूँ, ठीक है ना। कल के लिए मैंने बताया डाउन साइड में क्या रखना ध्यान आपको, ठीक है ना। मैंने बोला था अगर मार्केट में कोई डाउन साइड आपको मूव मिलता है तो उन्नीस तीन सौ के नीचे ही आपको प्ले करने की कोशिश करनी है, अदरवाइज नहीं प्ले कर पाओगे। अगर मार्केट यहीं खुल जाए, साइडवेज खुल जाए, इसी कहीं जोन में खुल जाए, तो उन्नीस तीन सौ के नीचे आने देना, मतलब कि उन्नीस तीन सौ यहाँ आने देना। अगर मार्केट यहाँ कहीं खुल जाए, इसी बीच में खुल जाए तो यहाँ आने देना, तो आपको क्या होगा, एक अच्छा मूव मिलने के चांस मिल सकते हैं, तो थोड़ा फॉल हो सकता है, ठीक है। वो हुआ ही नहीं, गैप अप आ गया, रिलायंस में गैप अप आ गया, तो यानी कि हमारे Nifty 50 में गैप अप आ गया, और गैप अप के बाद फिर उसने क्या करा, और वो पूरे टाइम सस्टेन करता रहा और चलता रहा। मतलब कि ऊपर के मैंने क्या बोला था, अगर आपको अपसाइड प्ले करना है, मैंने क्या बोला था अपसाइड में देखो, मैंने बोला था अगर आपको अपसाइड प्ले करना है तो वेट कर लेना उन्नीस चार सौ का, ठीक है, उन्नीस चार सौ का लेवल वेट कर लेना। क्या हुआ, मार्केट में गैप अप आया और ये देखते हो विक बनाई उन्नीस चार सौ के आसपास आके, ठीक है। यही मौका था आपको बाय करने का। अब पाँच मिनट में देख लो एक बारी, ठीक है, ये पाँच मिनट विक बनी, जैसे आपको पता चल गया ना कि चार सौ पे सपोर्ट बैठ चुका है, यानी कि मार्केट चार सौ नहीं टूटेगा, इतना बड़ा विक बन गया है, यानी कि आपको मतलब कंफर्मेशन मिल गई है, आप अपना ट्रेड ले सकते हो। आप इसको छोड़ देते, इसको छोड़ देते, इसको छोड़ देते और पंद्रह मिनट छोड़ देते, फिर आप यहाँ कहीं से अपनी पोजीशन बना लेते हैं आराम से, ठीक है। यहाँ से अपनी कोई पोजीशन बना सकते थे, क्योंकि हमें बनानी किसके ऊपर से थी, उन्नीस चार सौ के ऊपर से हमें पोजीशन बनानी थी अपनी, ठीक है। उन्नीस चार सौ के ऊपर जहाँ पे भी मिल रहा है आप ले सकते थे। और कहाँ तक के लिए प्ले कर सकते थे, पहला टारगेट जो आपको अचीव होता वो होता आपका उन्नीस चार सौ साठ और दूसरा मिलता उन्नीस पाँच सौ वाला। मैंने दो टारगेट बोले थे, दोनों टारगेट आपको आराम से मिल जाते हैं इसके अंदर, ठीक है ना। अगर देखा ये वीक देखिए आपने नहीं, मतलब यहाँ पे लगा कि चलो पाँच मिनट में वेट कर लेते और पाँच मिनट वेट करते और पाँच मिनट वेट करते, मतलब यहाँ कहीं अपनी पोजीशन लेते उन्नीस पचास के आसपास पोजीशन लेते, उन्नीस चार सौ पचास के आसपास पोजीशन लेते, और जाने देते मतलब पहला टारगेट आपको यहीं बहुत जल्दी मिल जाता, ठीक है। तो और वेट कर सकते थे, और थोड़ा ऊपर जाने देते हैं, उन्नीस सत्तर, उन्नीस अस्सी के आसपास अपना जाके कहीं से ही प्रॉफिट बुकिंग कर सकते थे। अगर आपको 500 तक के लिए नहीं वेट करना था, उन्नीस सत्तर, अस्सी, नब्बे कोई भी जोन में अपना प्रॉफिट बुक करके हट सकते थे। तो मतलब कि क्योंकि देखो फ्रेंड बैक कैप अप खुल गया, अब उसके पास जो सिर्फ बायर्स है, मतलब आप कॉल बाय कर रहे हो या पुट बाय कर रहे हो, तो आपके पास यही होता है कि आपको जितना प्रॉफिट मिले ना वो ले लो, ठीक है, क्योंकि शॉर्ट कर नहीं रहे हो आप, कोई पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी तो लेके नहीं चल रहे हो, तो जितना मिल जाए। अगर आपको देखो इतना मौका मिले, क्योंकि पहली बात तो ये पूरा खत्म हो गया, अगर मार्केट यहीं से चालू होता तो भी चलो सोचते भी चलो मार्केट 400 के ऊपर सस्टेन करा तो लेते भी। अब मार्केट इतना गैप अप भी खुल गया तो क्या करेगा बंदा, पाँच पंद्रह बीस मिनट तो वेट करेगा ही। अब फिर यहाँ कहीं से अपनी पोजीशन बनाने की कोशिश करेगा, तो फिर यही होगा कि आपको फिर ये जो मूव होंगे इसके लिए प्ले करने पड़ेंगे, और वो चाहे आपके कितने भी हो जाएँ, वो चाहे आपके बीस पॉइंट तीस पॉइंट जितने भी कवर हो जाएँ वो करके आपको निकलना पड़ेगा, ठीक है ना। यही पूरा मार्केट में सिनेरियो था, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हो अगर किसी के अंदर कॉन्फिडेंस होता तो इस जगह पे अपना एक क्या हो सकता था, आप पुट ले सकते थे, क्योंकि यहाँ पे रिवर्सल के थोड़े साइन दिखे थे। क्योंकि इसके अगर आप पूरा बड़े चार्ट में फ्रेम में दिखाऊं मैं आपको पंद्रह मिनट में, तो यहीं पे एग्जैक्टली क्या है, ऑल टाइम हाई है, मतलब मार्केट का ऑल टाइम हाई हडल वाला है, ये हडल जोन था। तो किसी के अंदर कॉन्फिडेंस होता तो आप यहाँ से अपना एक रिवर्सल प्ले कर सकते थे, कहाँ के लिए, नीचे के लिए पुट लेके, तो दो ट्रेड बन सकते थे ईजिली, पर कॉन्फिडेंस वाली बात है, ठीक है ना। तो इस जगह से कहीं से भी आप इस जगह से वहाँ से लेके इस जगह से कहीं लेके और यहाँ कहीं अपना स्टॉप लॉस लगा के बैठ जाते हैं, अगर ऊपर जाता तो इतना हिट हो जाता, और बाकी ये राइट कर सकते हैं नीचे के लिए आप, ठीक है ना, ये राइट कर सकते थे। तो यही होता है, वो डिपेंड करता है आपके अंदर कितना कॉन्फिडेंस है, कैसे ट्रेड ले पा रहे हो, ठीक है। तो मैंने यही बोला था अगर मौका दो गैप अप खुल जाता तो फिर बहुत कम चांस होते हैं कि आपको बड़ा ट्रेड मिल जाए। तो जितना मिल रहा है उतने में संतुष्ट रहें, छोटे ट्रेडर जितना मिल जाए उतने संतुष्ट रहें, दस पॉइंट बारह पॉइंट पंद्रह पॉइंट जो भी मिल जा रहा है गैप अप के बाद उसको कवर कर लें, ले लें और बैठ जाएं बाहर, ठीक है। अगर कोई अदर मौका मिलेगा तो प्ले कर लें, अदरवाइज फिर छोड़ दें, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखें, ज़्यादा मतलब अभी बहुत ज़्यादा चीज़ों को ना घुसें, ठीक है। जो ट्रेड अभी मिल रहे हैं उनको पकड़ लें, उनमें ही अपना प्ले करके निकल जाएं, जब तक कोई भारी भरकम मूव ना हो जाए ना मार्केट के अंदर। जैसे कि ये लोगों का जो बड़े प्लेयर्स का मुझे लग रहा है कि वो मान के बैठे हैं कि जब तक इसको एक बार ले जाने की कोशिश करेंगे, सत्रह उन्नीस छः सौ सात सौ आठ सौ के पास लेने की कोशिश करेंगे, उनका मन है। और रिलायंस के अंदर मूव है, क्योंकि रिलायंस के अंदर भी थोड़ी चीज़ें बाकी होना, तो उसको पूरा कंप्लीट करने के बाद ही कहीं प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी बड़े-बड़े स्टॉक्स के अंदर, क्योंकि एंड टू एंड स्टॉक गिरेंगे तभी इंडेक्स गिरेगा ना। तो जब तक बड़े स्टॉक्स में प्रॉफिट बुकिंग नहीं आ रही है तब तक आप ये मत सोचो कि मार्केट में कोई बहुत बड़ा डाउन मूव आ जाएगा तो आप उसको फिर लेके बैठोगे तो फंस जाओगे। जब तक मार्केट उन्नीस हज़ार के ऊपर है ना, जब तक मार्केट उन्नीस हज़ार के ऊपर है तो कोई भी ऐसा प्ले मत कर लेना जिसमें आप फंस जाएं। उन्नीस हज़ार के बाद जब मार्केट कंटिन्यूसली नीचे क्लोजिंग देने लग जाए ना, किसके नीचे, अठारह आठ सौ, अठारह छः सौ, अठारह हज़ार मतलब अठारह सात सौ, आठ सौ के नीचे कंटिन्यूसली क्लोजिंग आने लग जाए ना तो थोड़ा समझ सकते हो कि अब वीकनेस है मार्केट के अंदर और प्रॉफिट बुकिंग अब देखने को मिल रही है, ठीक है। अब तक किसी भी स्टॉक में, बड़े स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग नहीं हो रही है, कंटिन्यूसली बाइंग हो रही है। और आप देखोगे ऑल टाइम अब या तो twenty fifty two week high पे पहुंच चुके हैं अपने सारे स्टॉक, या अपने ऑल टाइम हाई को टच करके आ रहे हैं, ठीक है। जैसे बैंकिंग के अंदर सारे अपने ऑल टाइम हाई टच करके आ रहे हैं, जैसे कि H D F C, I C I, S B I, ठीक है ना, इंडसइंड बैंक हो गया, कोटक बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, सबके सब अपने ऑल टाइम हाई या फिफ्टी टू वीक हाई को टच कर चुके हैं, ठीक है। जब तक और जब तक ऐसे ही जो हमारे Nifty 50 के जो स्टॉक है ना, जैसे रिलायंस हो गया, इन्फोसिस हो गया, जो भी बड़े बड़े स्टॉक है, विप्रो हो गया, इनके अंदर जब तक 52 वीक हाई नहीं छू लेते ना, तब तक आपको प्रॉफिट देखने को, प्रॉफिट बुकिंग देखने को नहीं मिलेगी। तो वेट करो जब तक मार्केट ऊपर है या बीच में है, प्ले करते रहो, प्रॉफिट बुक करते रहो, निकलते रहो, ठीक है। तो अपना छोटा छोटा प्रॉफिट लो, क्योंकि गैप अप खुल जाता है एकदम तो कुछ फायदा तो होता नहीं है, उतना उतना अच्छा ट्रेड मिलने वाला है नहीं, ठीक है। तो कल भी सिनेरियो यही होगा कि कल आप, कल भी आपको कहीं पता चले गैप अप दिख, गैप अप दिख जाए। अगर मुझे लगता नहीं है क्योंकि कल तो शायद रिलायंस के अंदर इतना आपको मूव ना मिले देखने को, पर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। पर गैप अप शायद ना हो अब कल, तो मुझे लग नहीं रहा है। बाकी शायद नीचे का प्ले आपको अच्छा देखने को मिल सकता है, तो भी फोकस रखना है, ज़्यादा हबड़ तबड़ तो करनी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, जो ट्रेड मिले उसमें प्रॉफिट रखना है, ठीक है। कल क्या क्या ध्यान रखना है आप देख लेते हैं पाँच मिनट में, कल क्या क्या ध्यान रखना है आपको, ठीक है। मैं लिख देता हूँ अप साइड पहले तो। अपसाइड में क्या ध्यान रखना है, अगर मार्केट अपसाइड में देखो ये हडल जोन था, ये वाला नब्बे वाला, ये पूरा हडल बना हुआ था अस्सी नब्बे वाला, ठीक है ना, ये पूरा हडल बना रहा, मतलब मार्केट ने यहीं से तो अपने आप को तोड़ा है। मार्केट में जो गिरावट एंड में आई है कहाँ से आई है, नब्बे से। तो ध्यान रखना अपसाइड में अगर मार्केट उन्नीस चार सौ नब्बे ऊपर निकाल देना और कंटिन्यूसली क्लोजिंग ऊपर की आने लग रही है, पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग आने लग गई है, तो आप प्ले कर सकते हो। कितने के लिए, उन्नीस पाँच सौ तीस के लिए, ठीक है ना। पहला टारगेट उन्नीस पाँच सौ तीस। उसके बाद मार्केट जा रहा है ऊपर, तो अगर आपके पास है दम तो अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहें और ऊपर प्ले करते रहें, ठीक है। मार्केट अगर कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है तो अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहें और जितना प्रॉफिट हो रहा है बुक करते रहें, क्योंकि ऊपर खुला आसमान है, कहीं पे भी जा सकता है मार्केट, ठीक है ना, कोई ऊपर टारगेट नहीं है। अगर मार्केट ऊपर की तरफ निकल रहा है ठीक है, आप प्ले करते रहें, जितना मिल जाए उसमें प्रॉफिट बुक करते रहें। ऊपर के लिए आपको उन्नीस पाँच सौ तीस के बाद अगर मार्केट निकल रहा है ऊपर, ठीक है, आप प्ले कर लें और जितना मिल रहा है प्रॉफिट बुक करते रहें, ठीक है ना। उन्नीस चार सौ नब्बे निकालने देना एक बार कंटिन्यूसली ऊपर क्लोजिंग ऊपर टाइम बिताने देना चार उन्नीस चार सौ नब्बे के ऊपर। अगर डिसाइसिवली ऊपर क्लोजिंग मिल रही है और अच्छे तरीके से आ रही है तो आप ऊपर के लिए प्ले कर सकते हो, ठीक है। और थोड़ा सा और वेट कर लेना तो यहाँ कहीं से प्ले कर लेना। अगर देखिए तो उन्नीस चार सौ अस्सी से भी अगर आप ले सकते हो, अगर ये मौका मिले ना, यहाँ पे भी अगर आ जाए मार्केट दिख रहा है तो इसी जोन में मतलब आप प्ले कर सकते हो ऊपर के लिए अपने तीस चालीस पॉइंट मतलब कि जो दिख रहे हैं, तो अपना जो भी प्रॉफिट बनता है उसे निकाल के हट जाना मार्केट ऊपर से, ठीक है ना। ऊपर कितना भी चला जाए फिर उसके हिसाब से आप जाते रहो, अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहो, ठीक है। डाउन साइड क्या है हमारे पास, डाउन साइड अपन वही बड़ा है, अगर मार्केट डाउन साइड मूव दे दे तो बढ़िया मिल सकता है, तो ठीक है। डाउन साइड आप लिख लेना यहाँ पे ठीक है, डाउन साइड 420, ठीक है। ये जो अभी मार्केट ने लिया है ना हडल, ये पोज लिया है, ये वाला, ये वाला पोज जो है ना, ये वाला, ठीक है, इसके पास अगर मार्केट टूटता है 420 के नीचे कंटिन्यूसली क्लोजिंग देता है, टाइम पे देता है नीचे की तरफ, ठीक है, डिसाइसिव भी निकाल रहा है नीचे की तरफ, तो आप नीचे के लिए प्ले कर लेना अपना, ठीक है, डाउन साइड आप प्ले कर लेना नीचे 400 के नीचे से। और पहला जो टारगेट आपको अचीव हो सकता है उसमें क्या होगा, उन्नीस तीन सौ पचास पहला टारगेट आपको मिल जाएगा। और अगर उन्नीस तीन सौ पचास भी निकाल दे नीचे, फिर उन्नीस तीन सौ आराम से आपको देखने को मिल जाएगा, नीचे बड़ा है। और कल मुझे लग रहा है थोड़ा सा वीकनेस हो सकती है मार्केट के अंदर, तो क्या है आपको मार्केट 400 के नीचे जाता हुआ दिख भी जाए, ठीक है। तो वेट कर लेना, ऊपर का प्ले मिल रहा है तो कर लेना, पर प्रॉफिट बुकिंग करते हुए चलना। ऊपर थोड़ा रिस्क हो सकता है, अगर फंस गए तो फंस जाओगे, मतलब फंसना ये नहीं है कि ज़्यादा फंस जाओगे, निकल जाओगे, प्रॉब्लम नहीं होगी कि ऐसा नहीं कि मार्केट वहाँ से बहुत ज़्यादा गिर जाएगा और फिर उसका तो कभी आएगा नहीं। मार्केट जैसे वापस से रिट्रेस कर रहा है ना, जैसे यहाँ एक दिन के चार्ट पे देखो, ठीक है ना, सपोज जिसने यहाँ के पहले लिया होगा तो वापस मार्केट आ तो गया उसी के पास, तो क्या हो रहा है, जब तक स्टॉक के अंदर कुछ पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर उनको पर्टिकुलर जगह पे लेके नहीं जाते, उनके ऑल टाइम हाई के पास नहीं ले जाते हैं जब तक ये बड़े प्लेयर्स, तब तक आपको इंडेक्स जो है मूव करता हुआ दिखेगा ऊपर की साइड ही। नीचे प्ले करते रहना, जब भी मौका मिले नीचे प्ले कर लेना, पर अपना प्रॉफिट बुकिंग करते हुए चलना, बस ये मैं कह रहा हूँ, ठीक है। सो ये लेवल्स हैं, इनको वॉच करना केयरफुली, इनको ध्यान में रखना। कल जो भी बिगिनर ट्रेड ले रहे हैं, जो ध्यान रखना उन चीज़ लेवल्स को, और लेवल्स के अकॉर्डिंग ही ट्रेड लेने की कोशिश करना, बेकार के ट्रेड मत लेना, ठीक है, ये कोशिश करना फ्रेंड। क्योंकि मैं ये नहीं कह रहा हूँ आपको लॉन्ग शॉर्ट बना के बैठ जाना, मार्केट ऐसे नहीं एकदम टूटेगा यहाँ से, ऐसा कुछ नहीं बन रहा है अभी। टूटने वाला जब सिनेरियो बनेगा डेफिनेटली वो भी हम आपको बताएंगे। तो अभी कोई ऐसा नहीं है बहुत बड़ा मार्केट टूटेगा, मार्केट इसी बीच में प्ले करता रहेगा, जब तक कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं आ रही है तब तक ऐसा कुछ आपको देखने को नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो कल लेवल टू लेवल अपना प्ले करना, और जितना भी प्रॉफिट हो ऊपर के तरफ अगर प्ले करो तो अपना प्रॉफिट बुक करते हुए निकलते रहना फ्रेंड, ठीक है। सो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो, लेवल पसंद आ रही हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन क्लिक करना, ताकि आपको टाइम पर हमारे चैनल के माध्यम से हर तरीके की वीडियो जो है मिलती रहे, ठीक है friends. So thank you for watching my video friend, thank you.